Hello everyone, first of all welcome to our YouTube channel. In this video we will discuss the physical and chemical properties of pyrrole. ठीक है, लास्ट वीडियोस में हमने डिस्कस किया था preparation of pyrrole, hence pyrrole, nor pyrrole, इनके मैकेनिज्म्स को हम डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो you can check playlist of B S C third year organic semester six की प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें वीडियोज़ हैं आपकी, ठीक है, लेक्चर वाइज, तो आप वो चेक कर सकते हो। देखो फिजिकल में आप बताते हो कि अपीयरेंस कैसी है, ओडर कैसी है, सोल्यूबिलिटी नेचर कैसा है, उसको ही बताते हैं। केमिकल में हम केमिकल प्रॉपर्टी क्या रिएक्शन है, लाइक ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करता है, तो वो डिफरेंट टाइप ऑफ रिएक्शंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो फिजिकल प्रॉपर्टी सबसे पहले आपका जो कलर है, ये आपका हम बता दें, ये आपका एक कलरलेस लिक्विड होता है। ठीक है, ये आपका है कलरलेस लिक्विड और ये वाटर में आपका सोल्यूबल होता है, सोल्यूबल होता है आपका वाटर में। और वैसे तो ये पार्शली सोल्यूबल अल्कोहल के अंदर भी होता है, अल्कोहल के अंदर ही ज़्यादा सोल्यूबल। और इसकी जो ओडोर है वो होती है लाइक क्लोरोफॉर्म की तरह, C H C L three इस टाइप की होती है इसकी। और तो आपको कलरलेस लिक्विड है, soluble in H two O, alcohol में भी होता है पार्शियली, और ओडोर लाइक क्लोरोफॉर्म होती है, हम्म, ठीक है। और इसकी जो रिएक्टिविटी हाई होने की वजह से जो पायरोल रिंग की, तो ये आपका माइल्ड इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट की तरह बिहेव करता है। और आपका स्टेरिक जो आप देखते हो स्टैनिक क्लोराइड होता है ना, जो एक वीक लेविस एसिड, उसकी प्रेजेंस में ये आपका रीमर-टीमन रिएक्शन वाला, वो हम आगे डिटेल से डिस्कस करेंगे केमिकल में, तब देख लोगे। फिजिकल में तो आपको सिंपल यही थ्री टू फोर पॉइंट्स ही डिस्कस करने हैं। और ये आपका टर्न कर जाता है, कलर की बात करें तो ये आपका ब्राउन से हो जाता है जब आपका एयर की आएगा तब प्रेजेंस में। कलर देख लिया आपने, ऑर्डर देख ली। अब हम जो इम्पोर्टेंट है आपकी, जो क्वेश्चन आते हैं जहाँ से, वो है आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज। ठीक है, तो केमिकल प्रॉपर्टीज में हम दे, ये देखा था हमने कि ये आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस को शो करते हैं कि जो पायरोल होता है वो अंडर को आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देखता है, क्योंकि हमने देखा था कि जो ग्रेटर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है कार्बन एटम की, जो हम रिंग थी आपके पायरोल के अंदर, जैसे यहाँ पे जो हमने रेजोनेंस स्ट्रक्चर देखी थी, तो और वैसे आपका ये पायरोल की और रेजोने बेंजीन की हम देखें रेजोनेंट स्ट्रक्चर, तो बेंजीन में एक एक्स्ट्रा होती है, वो ज़्यादा स्टेबल, पायरोल बेंजीन से भी ज़्यादा रिएक्टिव होता है वैसे, ठीक है। इलेक्ट्रोफिलिक जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखने वाला की है कि यहाँ पे जो आपका अटैक करेगा जो भी इलेक्ट्रोफाइल, वो अल्फा पोजीशन, मतलब ये फर्स्ट है ये सेकंड, तो टू पोजीशन के ऊपर होता है, तो आप बोल सकते हो कार्बन टू पोजीशंस के ऊपर। अब हम रिएक्शंस देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि हम कार्बन टू कैसे बोल रहे हैं।
ठीक है, तो अब हम एग्जांपल डिस्कस करेंगे तब पता चलेगा। वैसे आपका इस पोजीशन के ऊपर अटैक करता है, क्योंकि जब आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे ना तो इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, तो वहीं पे आपका इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। अब यहाँ पे देखो सिंपल हम्म, हमने ले लिया जैसे आपका ये पायरोल है। अब इलेक्ट्रोफिलिक में आप देखते हो कि नाइट्रेशन है, सल्फोनेशन है, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है, कपलिंग है, रिमर टीमन है, ये ऑल थिंग्स हम देखेंगे। तो जैसे नाइट्रेशन करते हो तो नाइट्रेशन का रीजन क्या होता है, H N O three H two. तो आपका क्या होता है नाइट्रेशन में, इलेक्ट्रोफाइल एन ओ टू, तो आपका जो एन ओ टू अटैक करेगा तो वो इस पोजीशन के ऊपर करेगा एन ओ टू। और जब अगर इसका नाइट्रेशन की बजाय सल्फोनेशन कर दोगे आप इसका, इसे कहते हैं, अगर आप सल्फोनेशन कर दोगे तो आपका ये ग्रुप लग जाएगा सल्फोनिक एसिड, इसको बोलोगे pyrrole two sulphonic acid S O three H हो गया। ठीक है, आयोडीनेशन करोगे तो उसमें एक एक्सेप्शन क्या है, वो पॉलीमेरिक फॉर्म में, मतलब ऑल फोर पोजीशन के ऊपर आयोडीन लग जाता है, ये आपको थोड़ा माइंड में रखना है। और जो pyro Friedel Craft acylation reaction करोगे तो वहाँ पे भी जो आर ग्रुप होगा वो भी सेम are इस पोजीशन पे होगा। एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है इसकी रिमर टीमर, उसमें क्या होता है आपका फिनोल और क्लोरोफॉर्म, मतलब अल्कोहल है और क्लोरोफॉर्म है, रिमर टीमर रिएक्शन, इसमें इंटरमीडिएट होता है आपका सी सी एल टू। तो यहाँ पे जो फ्रॉम क्या होता है अल्डिहाइड, तो ये भी आपका सेकंड पोजीशन के ऊपर ही सी एच ओ ग्रुप लगेगा। अगर आप कपलिंग रिएक्शन कर रहे हो कोई भी, जैसे आप कपलिंग रिएक्शन करोगे तो भी आपका ये ग्रुप है वहीं आर सेकंड पोजीशन पे लगेगा। गटरमैन कोच करोगे तब भी अल्डिहाइड, ठीक है। ब्रोमिनेशन करोगे तो वो ब्रोमीन आपका लेना है इथेनॉल में टू सेवेंटी थ्री कैल्विन के ऊपर। अब आगे इसमें ये तो हमने सिंपल इलेक्ट्रोफिलिक वाली रिएक्शंस देखनी, अब हमें रिडक्शन और ऑक्सीडेशन वाला भी देखना है, ठीक है। अब एसिडिक करेक्टर भी देखोगे, वैसे फिनो जो पायरोल होता है ना वो वीकली एसिडिक होता है और अल्कली मेटल साल्ट बना, जैसे मान लो आपका ये पायरोल है, ये आपका है पायरोल, अगर आप उसमें हमने बेस डाल दिया, बेस आपको पता है प्रोटॉन को लेगा, तो यहाँ से ये लेके ओ एच और एच तो वाटर बना लेंगे, आ जाएगा इनके, तो ये साल्ट बना लेता है आपका एन नेगेटिव और के पॉजिटिव ये साल्ट, और एच टू रिमूव हो जाता है, ठीक है। क्योंकि ये जब हम फिनोल की इसके हमने स्ट्रक्चर्स देखी थी, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप ड्रॉ करोगे तब आप इस पोजीशंस के ऊपर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो नेगेटिव चार्ज आता है, मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है आपकी। बेसिक करेक्टर भी होता है वैसे पायरोल का, वो एक्सेप्ट कर सकता है आप प्रोटॉन को, उसी कहते हम आगे इसमें स्ट्रक्चर देखते हैं बेसिक नेचर्स भी। और एक आपका ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शंस भी ये शो करता है। जैसे हम ऑक्सीडेशन की बात करें कि आपका पायरोल है उसमें आपने ऑक्सीडेशन कर दिया, और जो हम रिएजेंट लेंगे इसमें वो होता है क्रोमियम ट्राईऑक्साइड और C H two C double H. तो यहाँ पे ये मेलिक इमाइड की फॉर्मेशन कर लेता है आपका। तो मेलिक इमाइड आपका स्ट्रक्चर क्या होता है, ये है आपका एन एच, यहाँ double bond O double bond O, तो इसको हम बोलते हैं मेलिक इमाइड। ये आपका ऑक्सीडेशन। अगर आप रिडक्शन की बात करना चाहते हो तो रिडक्शन में क्या हो जाएगा, अगर आपको ये आपको बताया कि रिडक्शन के रीजन से एच टू प्लेटिनियम है तो आपके डबल बॉन्ड सारे रिड्यूस हो जाएंगे और सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये होता है आपका रिडक्शन में। अगर रिडक्शन में आप जिंक एसिटिक एसिड का यूज़ कर रहे हो तब आपका एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। अगर आप जिंक एसिटिक एसिड का यूज़ का यूज कर रहे हो तो ये डबल बॉन्ड आ जाएगा। अब देखिए हमने देख लिया कि जैसे रिडक्शन में तो आपको सिंपल ये ध्यान रखना है कि एच टू प्लेटिनियम तो आपका सारे बॉन्ड्स को रिड्यूस कर देता है, डबल बॉन्ड को सिंगल में एच टू, ठीक है। और अगर जिंक एसिटिक एसिड लोगे आप C S three C double S, तब आपका एक बॉन्ड ऐसे यहाँ पे आ जाता है, तो इसको हम एन एच बोलते हैं। ऑक्सीडेशन में आपने देख लिया मेलिक इमाइड की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। और एक रिएक्शन इसकी ये भी होती है रिंग एक्सपेंशन वाली, जिसमें हम एडिशन करते हैं डाइक्लोरोकार्बन। आपने जैसे देखा होगा रिमर टीमर वाले में जो आपका इंटरमीडिएट बनता है सी सी एल टू, वहीं मान लो आपका ये है आपका पायरोल, ठीक है, ये पायरोल मान लिया आपने। अगर उसके क्लोरोफॉर्म के साथ में रिएक्शन करवाओगे आपके, तो यहाँ पे आपका सी सी एल टू ये रिंग यहाँ से एक्सपेंड हो जाती है, ठीक है, ये जैसे एन है और यहाँ पे आपका सी सी ये कार्बन है और एक सी एल एक सी एल। नेक्स्ट करवाओगे तो ये बॉन्ड यहाँ से ये रिंग एक्सपेंड होके ये फाइव थी, बाद में सिक्स मेंबर की फॉर्मेशन हो जाती है, पीरियडिंग बन जाता है और यहाँ पे लग जाता है सी एल, ठीक है। तो ये तो हमने रिएक्शन इसकी देख ली। एक रिंग क्लीवेज भी होता है कि अगर आप सिंपल पायरोल है और उसमें अगर हाइड्रोक्सिल अमीन बना दोगे एन एच टू एच और एच सी एल, तब आपका सक्सिनल्डिहाइड डाइऑक्समी की फॉर्मेशन हो जाती है। तो केमिकल के लिए सिंपल याद ध्यान रखो कि इस पर अटैक होता है, पोजीशंस देखो कुछ भी आ जाए आपके नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, एल्काइलेशन हो, कपलिंग रिएक्शन हो, तो कार्बन इस टू पोजीशंस के ऊपर आपका अटैक होता है, ठीक है। और ये आपको पता है कि जैसे रिएक्शन का अगर जनरल मैकेनिज्म करना चाहो तो आप कैसे करोगे, सबसे पहले कोई भी रिएक्शन जैसे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है उसका आपको मैकेनिज्म करना है, तो पहला स्टेप क्या होता है आपका जर्नेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल का जर्नेशन हो जाएगा। जैसे मान लो ई और जेड दो स्पीसीज है, उनको ब्रेक करोगे तो ई पॉजिटिव जेड नेगेटिव, ये आपका इलेक्ट्रोफाइल। सेकंड स्टेप के में क्या होता है आपका फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन, ये स्टेप होता है। तो कार्बोकैटायन में कैसे करोगे आप, जैसे ये आपका है पायरोल, ठीक है, ये पायरोल है आपका, ये इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा यहाँ पे। तो पहला स्टेप आप जो इसमें बताओगे, जैसे ये एन एच है, ये एच है, तो ये यहाँ पे लग गया ई और एच, इसने दे दिया तो यहाँ पॉजिटिव। अब नेक्स्ट आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो आती है, जैसे इस पॉजिटिव को बैलेंस करने के लिए ये यहाँ पे चला जाएगा, तो नेक्स्ट टाइम यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पॉजिटिव है तो ये लोन पेयर यहाँ, तो ऐसे आप इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लोगे। और जो थर्ड स्टेप होता है उसमें होता है रिमूवल ऑफ प्रोटोन, क्योंकि हमें प्रोटोन यील्ड चाहिए लास्ट में फाइनल प्रोडक्ट के लिए, तो एच को रिमूव करके आपका पायरोल की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। तो ये तो इलेक्ट्रोफाइल का जनरल मैकेनिज्म्स हैं, और ये आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कौन सी पोजीशंस के ऊपर अटैक करती हैं, टू के ऊपर, ठीक है। तो ये आपका पायरोल का पहले हमने प्रिपरेशन देखी है, then ये इसका इलेक्ट्रोफिलिक वाला पार्ट को कंप्लीट किया है। नेक्स्ट में हम फ्यूरान की प्रिपरेशन और रिएक्शन वाला पार्ट एक ही वीडियोस में कंप्लीट कर लेंगे, then हम थायोफिन का कर लेंगे। तो ये तीनों कंप्लीट के बाद हम उसमें चलेंगे आपका जो क्विनोलिन, आइसोक्विनोलिन वगैरह का। तो I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। कोई क्यूरी हो तो आप कमेंट कर सकते हो। Thanks for watching my channel.